फिर ये राम राज में भीष्म पितामह का रोल किरदार कहां से आ गया जो उन्होंने चुप्पी साध रखी है। किसानों का सम्मान क्या होता है ये पूरा विश्व जानता है। खास तौर से हमारी दूर से आई आई है हमारी बहनें जो विभिन्न प्रांतों से आई हैं, तीन तीन चार चार दिन की रास्ता तय करके अपने काम काज को छोड़ के, अपने घर के बाल बच्चों को छोड़ के, अपने पशुओं को छोड़ के, अपना सारा परिवार छोड़ के यहाँ आई है, संगठित बैठी है। कारण कारण क्या है कि आज हम फिर से याद दिलाना चाहते हैं, माननीय प्रधानमंत्री ने कहा था कि दो हज़ार बाईस में किसानों की आय दुगनी होगी और हर घर हर गांव संपन्न होगा। वो अगर संसद में बैठे हैं, अगर वो कहीं भी बैठे हैं तो मेरी आवाज को सुने, उनकी प्रतिज्ञा क्या क्या हुआ। जो आज हम सब मातृशक्ति को यहाँ बैठना पड़ रहा है आप सबके समक्ष, और ये उनको बता दें कि आज दिल्ली नहीं बल्कि पूरा विश्व इसको देख रहा है कि किसान संघ यहाँ क्या मांग करने आया है। हमारे तीन मुद्दे तो आपने सबको पता है कि किसानों को लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य दिया जाए। अगर किसानों की अपनी लागत लगी है और उसका अगर मूल्य मिल जाता तो हमको आज कहीं बैठने की आवश्यकता नहीं और भविष्य में भी बैठने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि किसान देता आया है, कभी लेने की उसने इच्छा नहीं रखी। लेकिन आज किसान अपने हक की लड़ाई लड़ने आया है। आज मातृशक्ति जागी बैठी है, वो कहती है हम अपने हक की लड़ाई स्वयं लड़ेंगे। आज उन्होंने कहा था उन्होंने कहा था कि राम राज्य आएगा, हम सबका उनको समर्थन मिला, मिला भाइयों समर्थन। फिर ये राम राज में भीष्म पितामह का रोल किरदार कहां से आ गया जो उन्होंने चुप्पी साध रखी है। किसानों की बात क्यों नहीं हो रही? सबके मुद्दे उठाए जाते हैं लेकिन किसानों का मुद्दा, आज सम्मान निधि की बात हो रही है। किसानों का सम्मान क्या होता है ये पूरा विश्व जानता है। तो छह हजार में किसानों का सम्मान होता है क्या? कम से कम सम्मान देना है तो सम्मान के साथ दो। किसान अपना अधिकार मांगता, किसान अपना अधिकार मांगता।
सब वादे करते हैं, कोई आता है एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस दिन में कर्जा माफ, किसानों का कर्जा। कहाँ गए वो वादे, झूठे झूठे वादे। लेकिन दो हज़ार चौबीस की चेतावनी देकर इस मंच से ये मातृशक्ति जाती है, अगर आपने इसका ध्यान नहीं दिया तो इसका परिणाम आपके सामने होगा। आपको याद करना होगा अपनी प्रतिज्ञा, अपने वचन, अपने वादे। हमारा राजस्थान पानी के लिए त्राईमान त्राईमान करता है। अटल बिहारी वाजपेयी का सपना था कि नदी से नदी जोड़ने का काम। कहाँ गए आपके सपने साकार करने वाले वादे? भारतीय किसान संघ फिर आह्वान करता है कि हमारी जल्दी से जल्दी मांगे पूरी की जाए, अन्यथा आप सब तैयार हो जाएं। भारत माता की, किसान हित की बात करेगा।
आज हम भारतीय किसान संघ के माध्यम से यहाँ पर लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य के लिए हम यहाँ मिले हैं हमारी मांग को लेकर। तो हम वो तो लेकर रहेंगे, क्योंकि सरकार में हमने बात रखी है तो हमें विश्वास है कि वो हमारी बात सुनेंगे, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में हम यहाँ उपस्थित हुए हैं तो कुछ तो उसका फायदा होने वाला है, ऐसा हमें लग रहा है। और हमारी मांगे जो है उसमें पहली मांग हमारे लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य है, और दूसरा है जी एस टी नाबूद होना चाहिए हमारी जो इनपुट है सारे किसानों की। और तीसरी बात जो है कि किसान सम्मान निधि बढ़ानी चाहिए। और चौथा जो है हमारा जी एम जो बीज है उसके बारे में है कि जी एम फूड की मान्यता जो सरकार ने दी है वो नाबूद होनी चाहिए, रद्द करनी चाहिए, क्योंकि हमने देखा है जी एम फूड में जो कपास का बीज आया था पहले, तो उसमें किसान ने किसान संघ ने मना किया था कि वो जी एम कपास नहीं लगाना चाहिए क्योंकि वो हमारे लिए नुकसानकारक है, हानिकारक है। लेकिन फिर भी हमने लगाया कपास, तो हमें पता है कि शुरू शुरुआत के समय में हमें वो अच्छा लगा था, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि कपास में जो पहले जो मिला वो अब नहीं मिल रहा है, और उसमें अभी जो पहले नहीं थे ऐसे रोग भी आ रहे हैं, ऐसे जीव जंतु भी आ रहे हैं। लेकिन इससे बहुत बड़ा नुकसान वो हुआ है कि हमारे जो देसी बीज थे वो अभी नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी में भी आप जाओगे तो भी नहीं मिलेंगे। तो अभी सरकार ने जो हमें जी एम फूड के लिए जो मान्यता दी है तो वो सारे बीज आ जाएंगे, तो हमारे देसी जो बीज है वो सारे के सारे नष्ट हो जाएंगे और हम बीज के लिए पराधीन हो जाएंगे। फिर जो भी कंपनियां आएगी अपने अपनी जो कीमतें रखेंगी वो ही हमें महंगे महंगी कीमत रखेंगी और वो हमें देनी पड़ेगी, क्योंकि हमारे पास बीज होंगे नहीं अपने। तो खेती करनी है तो बीज तो पहला मेन मुद्दा है हमारा, तो वो तो हमें रखना ही चाहिए। और किसान संघ ने गुजरात में समान बीज दर के लिए बहुत बड़ा आंदोलन किया। अड़तालीस दिनों तक हम वहाँ पर धरने पर बैठे थे, तो वहाँ पर भी बड़ी मात्रा में बहनों ने भी अपना योगदान दिया था। और यहाँ पर भी दिख रही है कि महिलाएं अभी जागरूक हो रही है, महिलाएं भी दिख रही है, तो आगे भी किसान संघ में महिलाएं इससे भी ज़्यादा जुड़े, ऐसा मैं आह्वान करती हूँ।
किसान गर्जना रैली क्यों जरूरत पड़ी? हमारी सरकार बहरी हो चुकी है। हम आज तक अपने प्रांतों में लाभकारी मूल्य को लेके इतने ज्ञापन, इतने सब प्रयास कर चुके हैं कि आज हमें यहाँ सरकार की छाती पे आके इतनी ठंड में हमारा जो किसानों का सैलाब यहाँ उमड़ पड़ा है, वो उनके छाती पे आके हमें ये बात कहनी पड़ रही है कि हमें लाभकारी मूल्य चाहिए। ये हमारी मांग नहीं, हमारा अधिकार है। हमारा नारा शुरू से ही रहा है कि हम अपना अधिकार मांगते हैं, नहीं किसी से भीख मांगते। जब से किसान संघ बना है तब से हमारी ये मांग रही है कि हमें लाभकारी मूल्य चाहिए ही चाहिए। आज हम यहाँ जिस जिस संख्या में, जैसे जितनी सर्दी में भारत के कोने कोने से यहाँ किसान इकट्ठे हुए हैं, सरकार को ये समझ जाना चाहिए कि हमारा किसान जागरूक है, अपने अधिकारों को जानता है और उसको चुप रहना नहीं आता। आज यहाँ बैठे हैं, ये मशाल जल चुकी है, तो इसमें तेल डालने का काम किसका है? हमारा है। ये मशाल तो जल गई, अब इसको आगे बढ़ाना, इसको जलाए रखना वो किसने करना है? वो हमारी जिम्मेदारी है, हमारा दायित्व है। जब मिट्टी मिट्टी जब तक अपना हक नहीं अदा करती, हवाओं की सिफारिशों से फूल नहीं खिला करते। ये हमारा, जब तक हम अपना कर्तव्य नहीं निभाएंगे, जब तक हम अपना अधिकार नहीं पा सकते हैं। पाँच साढ़े पाँच वर्ष पहले जब हमारे प्रधानमंत्री जी ने आश्वासन दिया था, कहाँ है, कहाँ है वो स्थिति? दो हज़ार बाईस तो जा लिया, तो अब आपने दो हज़ार बाईस के अंत में यहाँ आके ये जगाने, ये याद दिलाने का जो प्रयास किया है, इसको सरकार को अनदेखा करने की जरूरत नहीं है। हमारी युवा पीढ़ियों का मोह खेती से भंग हो चुका है, हमारे बच्चे पलायन करने जा रहे हैं, लेकिन सरकार, ये बात आपको दिखती है, हमें दिखती है, सरकार को दिखाई नहीं देती। उनको नहीं पता कि ये समस्या कितना विकराल रूप धारण करेगी। इसलिए सरकार को ये चाहिए कि हमारी मांगों की ओर विशेष ध्यान दे और हमारे मीडिया के बंधुओं से भी एक करबद्ध निवेदन है कि जैसे हमारी मांगों को सरकार तक पहुंचाने में हमें पूरा पूरा सहयोग करें। भारत माता की।